हेलो इंजीनियर्स, कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। आज इस वीडियो में मैं बात करूंगा, जैसा कि आपको पता है MPPGCL के नोटिफिकेशंस आ चुका है मध्य प्रदेश पावर जनरेटिंग लिमिटेड का। तो इस वीडियो में मैं बात करूंगा, आप लोगों को बहुत सारे लोगों की क्वेरी आ रही थी कि how to fill the form, क्या स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस होता है, फॉर्म भरते समय छोटी छोटी सावधानियां बीइंग एन एस्पिरेंट्स रखना चाहिए। और वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। जैसा कि हम ऑफिशियल वेबसाइट पे हैं, ये देखिएगा ऑफिशियली यहाँ पे MPPGCIL, देखिए M P P G C L dot M P dot government dot in के कैरियर पोर्टल पे आपको जाना है और आप लोगों को यहाँ पे ये आपको पूरा का पूरा नोटिफिकेशंस आपको दिख जाएगा और यहाँ पे क्लिक here to apply. तो जैसे ही आप देखोगे तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस वगैरह आ जाएंगे, जैसे आपको पूरा का पूरा इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस फॉर्म भरने के पहले पूरा का पूरा नोटिफिकेशंस के बारे में आपको मिल जाएगा। और इसी तरह के इंफॉर्मेशनल वीडियोस के लिए हमारे साथ engineers adda पे बने रहिए। पूरी कोशिश होता है best to best crisp information देने का। गाइज आपको भी पता है इसकी डेडिकेटेड प्रिपरेशंस भी engineers adda आप लोगों को कराने वाला है। तो आइए इस वीडियोस के बारे में एक शॉर्ट हाईलाइट बता देता हूँ कि पूरे देश का बच्चा अप्लाई कर सकता है। बीटेक डिप्लोमा दोनों इसमें एलिजिबिलिटी है JE पोस्ट के लिए। 24 तारीख से आवेदन शुरू हो चुका है और एमपी के लोगों को आरक्षण का फायदा भी मिलेगा। अदर स्टेट के लोग एज ए जनरल कैटेगरी भर सकते हैं। सबसे बड़ी बात कि डिग्री आपकी कंप्लीट होनी चाहिए 65% के साथ जनरल कैटेगरी के लिए। और भी अगर इंपॉर्टेंट बात करें तो एग्जामिनेशंस के पैटर्न की बात किया जाए तो 120 क्वेश्चंस होंगे, हम उसके लिए सेपरेट वीडियो भी बनाएंगे। तो ये, ये देखिएगा, आपको रजिस्टर करने के लिए यहाँ पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। ऑलरेडी अगर लॉगिन कर चुके हैं तो यहाँ पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। आवेदन कब से शुरू होगा? 24 मार्च तक जाएगा, 24 फरवरी से 16 मार्च तक आपका जाने वाला है। और गाइज यहाँ पे अगर मैं आपको बात करूं कि प्रॉपर तरीके से, अब मेरे पास देखिएगा इंस्ट्रक्शन पेज है, तो सबसे पहले देखिएगा ये आपको यहाँ पे मैं आपको जूम आउट कर देता हूँ थोड़ा सा, सो that कि आप लोगों को पता चलेगा। तो ये देखिएगा इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस आप लोगों के प्रॉपर यहाँ पे दिख रहे हैं। और ऐसे भी आप लोग समझदार हो, पर छोटी छोटी जो माइन्यूट सी मिस्टेक हो जाती है हम उस पर आप लोगों से बात करेंगे। चलिए तो देखिए ये हमारा है टेंटेटिव नंबर ऑफ वैकेंसीज में भी इंक्रीज एंड डिक्रीज। कैटेगरी आप इतना एज रिलैक्सेशन आपको मिलेगा मध्य प्रदेश के लोगों को। फिर उसके बाद बिफोर गोइंग टू द हमारा डिटेल, आपके बाद detail the documents regarding his और her qualifications as per the eligibility criteria from 10th class. जो भी आपको फॉर्म भरना है वो याद रखिएगा, आपको 10th के बेसिस पे भरना, मतलब 10th के सर्टिफिकेट में जो नाम वगैरह होगा, डेट ऑफ बर्थ होगा, वही आपको भरना है। फिर उसके बाद आपको देखिएगा from 10th matriculation onwards with percentage of marks और सीजीपीए ऑब्टेन्ड। फिर उसके बाद पर्सनल डिटेल आपको भरना है। फिर scanned certificate like category certificate, EWS, SC, ST, OBC, ये सारा आपको अगर आपको रिलैक्सेशन चाहिए तो 10 केबी से लेकर के 100 केबी तक चाहिए। पीडीएफ और जेपीजी और जेपीईजी फॉर्मेट में आपको एक्सेप्टेड है। फिर उसके बाद यहाँ पे देखिएगा फोटोग्राफ्स के बारे में अगर बोला गया है, फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर का भी जेपीजी और जेपीईजी फॉर्मेट में आपको याद रखिएगा। डिजिटल साइंड आप स्कैन फोटोग्राफ 3.5, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आपको बाद में फोटो आपका ब्लर नहीं हो या प्रॉपर तरीके का फॉर्मेट में नहीं हो, तो साइज ये रखिएगा 3.5 सेंटीमीटर का विड्थ और 4.5 सेंटीमीटर की हाइट। बेसिकली साइबर कैफे पे जा करके या ऑनलाइन भी आजकल साइज कन्वर्टर आते हैं, तो आप ये साइज डाल दोगे तो उसके हिसाब से वो फोटो आपका ओके कर देते हैं। तो ये हमारा है how to apply. देखिए सबसे पहले candidate should have the valid email ID और मोबाइल नंबर आपका होना चाहिए। फिर उसके बाद आपको एप्लीकेशंस पे यही आपको मैंने जो बताया था ना, यहाँ पे आपको जा करके क्लिक here to register पे आपको जाना पड़ेगा, है ना। फिर उसके बाद मेरे प्यारे एस्पिरेंट्स स्टेप बाय स्टेप चलते चलिए और आपका फॉर्म भरता जाएगा। स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आप सबमिट करते जाएंगे। रिक्रूटमेंट आपको स्टेप नंबर वन हमारा personal detail, mail ID, mobile number डाल करके आपको रजिस्टर करना है। फिर आपको री लॉग इन करना है और वहां पे आप लोगों को बहुत सारे एडिशनल इन्फॉर्मेशन देना पड़ेगा, लाइक आप लोगों को qualifications, communication details, test city, declaration, upload the relevant documents, photos and signature, certificates and submitting the applications fees via the net banking and gateway. Applications once submitted cannot be withdrawn and other applications fee and other charges. ये तो बात सही है। Once paid will be not refunded, ये तो सारी चीजें ठीक है, तो एज यूजुअल प्रोसेस होता है। स्टेप वन आपको भी पता है, ये सारा हमें जो इंपॉर्टेंट बात जो बतानी है, मैं आपको क्वालिफिकेशन, टेस्ट सिटी, ये सारा चीज आप लोगों को पता है। फोटोग्राफ को लेकर के, सिग्नेचर को लेकर के क्या हमारी स्पेशल गाइडलाइन है, वो एक इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि ज्यादातर से लोगों के जो फॉर्म रिजेक्ट होते हैं इसी पैरामीटर को लेकर के होते हैं। तो देखिए फोटोग्राफ को लेकर के है, photograph must be recent, passport size, colour photo, picture on white background में आपका होना चाहिए, not older than three week from the date of the application, तीन वीक से पुराना नहीं होना चाहिए। तो फोटोग्राफ should, इसमें लापरवाही नहीं करना। देखो आप अगर सिलेक्शन लेने की काबिलियत रखते हैं ना, तो ये छोटी छोटी मिस्टेक्स आप नहीं करोगे। तो size of the application image should be 3.5 centimetre width इतना, और 220 केबी से लेकर के 100 केबी के बीच में होना चाहिए। फिर उसके बाद सिग्नेचर जो हमारा इमेज का होना चाहिए वो हमारा ब्लैक ब्लू इंक पेन से होना चाहिए। तो सिग्नेचर मस्ट बी साइन, देखो या तो ब्लैक से होना चाहिए या तो हमारा ब्लू पेन से होना चाहिए, और किसी और का भी नहीं होना चाहिए भाई। अब please scan the signature area only and not the entire page. तो आपको जो सिग्नेचर करते हैं, सबसे ज्यादा मिस्टेक है जब आप सिग्नेचर करते हैं तो आप पूरे स्कैन कर लेते हैं पूरे पेज को, नहीं, आपको सिग्नेचर वाले एरिया को ही स्कैन करके अपलोड करना है, क्योंकि बाद में अगर आप बहुत सारे लोग इस तरह की गलतियां करते हैं, पेज पे सिग्नेचर किया और पूरे पेज को स्कैन कर दिया तो उनका सिग्नेचर ब्लर हो जाता है, तो बाद में उनका फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है। इस तरह की मिस्टेक्स आपको नहीं करना है, मैं आपको बता दूं।
बाकी सर्टिफिकेट्स वगैरह ये सारा चाहिए आप लोगों को, और इसमें बहुत सारा और भी इंपॉर्टेंट चीज़ है, बट मुझे जो रिलेवेंट लगा मैंने आपको बता दिया। और finally printing of submitting the application form, जब सारा आपको सब कुछ हो जाए तो फॉर्म को प्रिंट आउट कर लीजिए और उसको पीडीएफ फॉर्मेट में। और more than one resistance should not be submitted by any candidate for particular post. In case of multiple applicants one post can be any. ये दुनिया भर का सारी चीज़ें हैं, एक पोस्ट के लिए एक से ज़्यादा फॉर्म आप नहीं भर सकते, इन्होंने स्पेशली मना कर दिया है। तो बड़ा सोच समझ करके आपको फॉर्म भरना है इसमें, क्योंकि मिस्टेक करोगे तो आपकी ही लाइबिलिटी बढ़ेगी, है ना। तो और भी किसी भी तरह की हेल्प की ज़रूरत है आप देख सकते हैं, ये सारी चीज़ यहाँ पे दिया हुआ है। And guys thank you being the part of this sessions. उम्मीद करते हैं मेन इस वीडियोस को बनाने का था उद्देश्य कि एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है, फॉर्म भरिए आप लोग, और कैसे कैसे फॉर्म को भरा जाता है ये ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे जा कर के आपको करना है। ये सेगमेंट ओपन होगा, पहले इंपॉर्टेंट रूल बुक को देख लीजिए, चैनल पे वीडियोस पड़े हुए हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज को लेकर के। अब मैंने आपको बता दिया स्टेप बाय स्टेप, फोटोज़ में क्या ध्यान देना है, सिग्नेचर्स में क्या ध्यान देना है, और फिर उसके बाद क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं इसमें ड्यूरिंग द फॉर्म भरते समय, और आपको बाकी क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है क्या नहीं, वो ऑलरेडी हमने वीडियोस के माध्यम से बता दिया है। तो thank you being the part of this sessions. अब गाइज अगर आपको इसकी प्रिपरेशंस करनी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमारे साथ engineers adda पे यूट्यूब पे बने रहिए। मैकेनिकल के लिए मैं कल मंडे से क्लासेस आ रहा है शाम को साढ़े छः बजे, डेडिकेटेड MPPG, और इलेक्ट्रिकल के लिए भी, सिविल के लिए भी। तो अगर आपको अड्डा 247 की एप्लीकेशंस की ज़रूरत पड़े, इंडिया का मोस्ट कम्प्रहेंसिव कंटेंट आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा। ऑल कोर्सेज में जाकर के AE और JE में आप देख सकते हैं MPPGCL है, और यहाँ पे देखिएगा आपको सिविल का भी बैच मिल जाएगा, इलेक्ट्रिकल का भी, सिविल का भी, मैकेनिकल का बहुत जल्दी आ जाएगा। अगर आप इनरोल्ड करना चाहते हैं तो you have to choose, यहाँ पे देखो यहाँ पे सब कुछ है, व्यू ऑफर में जा करके यहाँ पे Y201 code use कर सकते हैं। कौन सा कोड यूज कर सकते हैं, Y201, 201। तो ये हमारा, जैसे यहाँ पे कोड आपको भी पता है Y है ना, तो यहाँ पे Y201 use कर लेना, Y201। तो जैसे ही अप्लाई करोगे तो फिर आपको लोवेस्ट प्राइस में आपको कोर्स मिल जाएगा। तो 78% आप अराउंड बहुत ही सस्ता होगा, बट क्वालिटी कंटेंट मिलेगा आपको, MPPGCL का डेडिकेटेड आपको गाइडेंस मिलेगा। वीडियोस के नीचे मैं बैचेस की लिंक भी प्रोवाइड कर दूंगा। Thank you guys, thank you. Hope आपको अभी भी कोई डाउट है आप पूछ सकते हैं वीडियोस के नीचे कमेंट सेक्शन में। पूरी कोशिश करता हूं यार पूरी शिद्दत से कि आप लोगों को बेस्ट टू बेस्ट इन्फॉर्मेशन जो रिक्वायर्ड होगा, आप कैसे फॉर्म फिलअप करें, वो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दिया है ना। प्रोसेस है स्टेप बाय स्टेप। ऐसे भी आप बीटेक एंड डिप्लोमा एस्पिरेंट्स हैं तो सारी चीज़ों को कर सकते हैं, बट बिफोर फुल फॉर्म भरते समय कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह आप लोगों के पास स्कैंड फॉर्मेट में होना चाहिए, लाइक फोटो, सिग्नेचर, टेंथ का, ट्वेल्थ का एंड डिग्री सर्टिफिकेट एंड जो भी आपका रिस्पेक्टेड सर्टिफिकेट आरक्षण देना चाहते हैं एससी का, एसटी का, वो सारे सर्टिफिकेट आपको स्कैंड फॉर्मेट में होना चाहिए, सो दैट आप लोग फॉर्म भरें तो आपको मिस्टेक ना हो। Thank you.